श्रीमाँ सारदादेवी के जीवन की कुछ घटनाओं का संकलन। शास्त्रों में है कि आध्यात्मिक जगत के महापुरुषों का आचरण कभी प्राज्ञ के समान तो कभी बालक के समान होता है। साधारण मनुष्य साधारण दृष्टि में उसकी व्याख्या नहीं ढूंढ पाता। श्रीमाँ में भी कभी-कभी बालिका सुलभ व्यवहार नजर आता। वे लालटेन इस्तेमाल करती पर चिमनी खोलकर साफ नहीं कर पाती। कहती, उसमें बड़े कलपुर्जे रहते हैं, मैं खोल नहीं पाती। कोलकाता की एक लड़की की बुद्धि की प्रशंसा करते हुए कहती, उसे घड़ी में चाबी देना आता है। राममय महाराज अर्थात स्वामी गौरीश्वरानंद उस समय स्कूल के छात्र थे। जयराम बाटी के पास ही उनका घर था। सप्ताहांत में श्रीमाँ के पास जाकर रहते और नाना कामों में उनकी सहायता करते। एक दिन बहुत से भक्त आए थे और श्रीमाँ उनके लिए रोटियां बेल रही थी। राममय महाराज ने आटा गूंथ दिया था। वे और श्रीमाँ रोटी बेल रहे थे। नलिनी दीदी रोटियां सेक रही थी। अचानक नलिनी दीदी कह उठी, बुआ, तुम्हारी रोटियों से राममय की रोटियां अच्छी फूल रही हैं। कहने के साथ ही साथ छोटी लड़की की तरह नाराज हो श्रीमाँ ने चकला बेलन सरका दिया और बोली, मैं रोटी बेलते बेलते बूढ़ी हो गई और राममय जो अभी दूध मुहा बच्चा है, गला दबाते ही जिसके मुंह से दूध निकल आएगा, वह मुझसे अच्छी रोटियां बेल रहा है। मैं अब नहीं बेलूंगी, वही बेले। बड़ी मुश्किल हो गई। राममय महाराज ने भी चकला बेलन सरका दिया और बोले, आप अगर नहीं बेलेंगी तो मैं भी नहीं बेलूंगा। राममय महाराज ने नलिनी दीदी से कहा, दोनों एक साथ दे रहे हैं, तुमने कैसे पहचाना कौन सी रोटी बुआ की है और कौन सी मेरी? श्रीमाँ से अच्छी रोटियां मैं कभी बेल सकता हूं? तुम निरर्थक तुलना क्यों कर रही हो? श्रीमाँ तब खुश होकर पुनः रोटियां बेलने में जुट गईं।